मुझे कॉल किया लास्ट में कि मनीषा को भी इस पचड़े में, और वो अभी बात कर रहे हैं कि शांति में हम शांति से इस मैटर को, भाई शांति से इस मैटर को नहीं समझाने वाला है। अगर आपको जिस दिन पता चला था ना उसी दिन आप बोल देती। हम तो वैसे भी तैयार हैं क्योंकि हम बहुत टाइम से सुनते आ रहे हैं और मुझे बोलना पड़ेगा, चाहे हम अपनी जगह पे सही हो चाहे ख़राब हो। हमको अपने लिए आवाज़ उठाना है क्योंकि मेरे साथ गलत हुआ है, आपके साथ नहीं हुआ है। आप तो बस बोलने आ जा रही है, आपका सब, आपका फैमिली है, आपका बच्चा है, आपका पूरा परिवार है, मस्त आप हैं, और खाली लाइव उठा रही है कैमरा और आके बक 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 शुरू कर दे रही हैं। तो इसीलिए रिक्वेस्ट है, नाम देने से पहले ना थोड़ा सा सोच लीजिए। आइए ऐसा ना वाहियात घटिया वर्ड यूज करने से पहले थोड़ा सोच समझ के आइए। अभी हम चुप हैं, आपको नहीं बोल रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आपको छोड़ दिया गया है। बस देख रहे हैं कि आप किस लेवल तक जा रही हैं, कहाँ तक आप जाके और सीधा नीचे गिरेंगी। आप हेल्प करती हैं, सोशल वर्कर हैं, तो थोड़ा अच्छे से इस चीज़ को निभाइए, ज़्यादा फटर फटर करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास भी है बहुत सारा चीज़ आपके लिए बोलने के लिए, आपके बारे में बहुत सारा चीज़ जानते हैं, ऐसा नहीं है कि आपके बारे में नहीं जानते हैं, और इनडायरेक्टली अभी बोल रहे हैं, आप समझ गई होंगी, लेकिन अब।
So hello everyone, welcome back to my channel. तो आप लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए बिना समय बर्बाद किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी काफ़ी चीज़, सारी चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं और सच्चाई काफ़ी कुछ खुल चुकी है और सबके सामने आ चुकी है। पर अभी जैसा कि सचिन ने बताया कि मैंने तो सिर्फ अभी पाँच परसेंट ही खोला है, अभी नाइन्टी फाइव परसेंट तो मुझे खोलना बिल्कुल बाकी था राज। जो आप जिसको आयरन लेडी बनाकर बैठे हुए थे, वो आयरन लेडी क्या थी क्या नहीं थी वो सब कुछ बताना बाकी है। तो वो मैं अभी ऑनलाइन नहीं बता सकता हूँ या ऑन कैमरा नहीं बता सकता हूँ क्योंकि मुझे अभी मना किया गया है। और खबरें ये आ रही थी कि उस उस तरफ से केस कर दिया गया है। जी हाँ, जगत दीदी की तरफ से केस कर दिया गया है। तो क्या सचिन को जेल हो गई है या नहीं हुई है, वो सारी चीज़ें हैं कि क्या है मैटर क्या नहीं है, क्या होगा सचिन का, ये सारी चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मतलब केस तो हुआ है बट ऐसा नहीं है कि आप सोच रहे हैं कि सचिन को जेल ही हो जाएगी। तो इतना बड़ा कोई गुनाह किसी ने नहीं किया है, उसने किया ही नहीं है और जो गलती हुई है दोनों से मिलकर हुई है। अब यहाँ पर बात कर सकते हैं कि क्या इस मैटर पर उसने केस किया है, तो जी नहीं, वो मैडम जी ने केस किया है। जो उन्होंने केस लगाया है वो मानहानि के उस पर लगाया है कि मतलब सोशल मीडिया पर आप क्यों मेरी एक महिला जो कि विधवा है और उसकी एक पाँच साल की बेटी है, उसकी सोशल मीडिया पर बदनामी की जा रही है, धज्जियाँ उसकी इज्जत की उड़ाई जा रही है, उस टॉपिक पर या इस मैटर पर उन्होंने केस किया है। तो उसमें ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप ये गलत साबित हो जाता है कि आपने ये गलत बोला है या फिर गलत केस किया है तो वो खारिज कर दिया जाता है। अदरवाइज़ कुछ छोटी मोटी चीज़ें मिलकर ये दोनों आपस में बैठकर भी शॉर्ट आउट उसको कर सकते हैं। तो वही सारी चीज़ें हैं, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और जो कुछ भी खबर होगी वो आपको उनकी ऑफिशियल जो चैनल है वहाँ पर जाकर अच्छे से मिल जाएगी। वैसे आप दूसरी बातों में ना आए कि सचिन को जेल हो गई है, तो सचिन को कोई जेल नहीं है, क्योंकि कल दोनों वो लोग पहुँच चुके हैं अपने अम्बाला वाले घर में और वहाँ से लाइव भी आए हैं। और लाइव आकर उन्होंने बताया है कुछ बिचौलियों के बारे में जो मतलब कितना मना करने के बावजूद भी बाज नहीं आ रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं तो जग जाहिर है वो किसके बारे में बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं हल्का दी के बारे में कि हल्का को थोड़ा हल्का ही होना चाहिए, बट वो समझ में नहीं आ रहा है। वो आए दिन आए दिन कोई ना कोई टॉपिक उठा ही लेती हैं और बिल्कुल अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही हैं। सचिन ने कहा हमने इतनी बार उनसे हाथ जोड़कर बोला है कि प्लीज़ इस मैटर में मत घुसिए, मत घुसिए। अब वो और किसी को लेकर आती हैं जो कि सोशल वर्कर हैं या बहुत सारे जो वकील हैं, उनसे पक्ष में जानना चाहती हैं कि इस पूरे मैटर पर क्या सचिन को जेल हो सकती है या कौन सी सारी चीज़ें हैं। मतलब अब आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से वो क्या चीज़ें करना चाहती हैं। वो कह रही है मैं सोशल वर्कर हूँ, मैं हेल्प करती हूँ। तो भाई अगर कोई नहीं चाहता है कि हमें आपकी हेल्प की ज़रूरत नहीं, आप ही बताइए, अगर आप ज़बरदस्ती सामने वाला पार्टी कह रहा है कि मुझे आपकी हेल्प नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, तो क्या आप ज़बरदस्ती उनकी हेल्प करेंगे? पर यहाँ पर तो ऐसा ही कुछ मामला लग रहा है कि भैया मेरे पास आओ, आ, मैं तुम्हारी, तुम नहीं चाहोगे तो भी मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी। पर उन लोगों ने साफ मना कर रही हो फैमिली कि हमें आपकी हेल्प की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी फैमिली की तरफ से अभी तक तो कोई भी नहीं आया कि उन्होंने कहा हो मैडम जी आप हमारी हेल्प कर दीजिए। तो गाइज़ यहाँ पर एक पक्ष को तो सुना जा रहा है, सारे लोग बोल रहे हैं, एक पक्ष को नहीं सुना जा रहा है। और काफ़ी जो चीज़ें आ रही हैं सामने निकल कर आ रही है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि बताया जा रहा है कि इतने राज खुलते जा रहे हैं कि अब उन पर कौन कैसे भरोसा किया जाए। मतलब पहले तो आप सारे वीडियो अगर जाकर आप लोग अभी देखते भी होंगे, जब से कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई है तो आप लोगों ने भी वीडियोस देखे होंगे कि मतलब जो एक चेहरा हमें दिखाया जाता था वो कितना कुछ नकली होता था, कितना एकदम मुखौटा पहना हुआ होता था। क्या आप दिखा रहे हैं, इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं कि आ, मैं तो ऐसी हूँ, मुझे तो रोना आ जाता है, आ, मेरे को मेरे आशीष जी तो चले गए हैं बट मुझे इतने अच्छे मेरे भाई मिले हैं जो हमेशा मेरे साथ रहते हैं, मेरा ख्याल रखते हैं। मतलब ये सारी चीज़ें आपको ऐसा लगता है ना किसी ने स्क्रिप्ट लिख कर दे दी हो या हर जगह वही सारी चीज़ें बोलनी है, उन्हीं के नाम से सिंपैथी पानी है और सारी चीज़ें होती हैं आप जहाँ पर देख ही रहे हैं। बट आपने कितनी गंदे गंदे काम किए हैं वो आप खुद अपने मन से पूछिए, पता नहीं आप अपने आईने के सामने कैसे जाके खड़ी हो जाती हैं। आप ही बत, आप ही लोग सोचिए, ऑडियंस हमारे यहाँ पागल तो नहीं है, है ना, ठीक है। और आप लोग क्या, आपको लगता है कि ये मैडम जी इतनी सीधी थी? अगर सीधी होती तो सारे क्रिएटर इनकी इतनी बुराई करते? अब बोलेंगे कि ये क्रिएटर अभी क्यों आ रहे हैं, पहले क्यों नहीं आए? तो भाई यहाँ पर यही मुद्दा होता है कि उनका क्या बिगड़ा, सारे क्रिएटर का कुछ गया, कुछ नहीं गया। भाई तुमने बोला कि ये चीज़ मुझे पसंद नहीं है, उन्होंने कहा चलो ठीक है हमारी दोस्ती का सवाल है, अगर तुम्हें नहीं पसंद है तो हम नहीं करते हैं भाई, तुम्हारे खिलाफ कोई नेगेटिव कमेंट आए हैं तो हम उसको डिलीट कर देते हैं, पर हमारी दोस्ती बरकरार है। और बोला जा रहा है कि अब मैडम जी कह रही हैं चार तीन तीन साल बाद, दो साल बाद राज खुल के आ रहे हैं। तो भाई किसी का अगर कुछ नहीं गया है, सामने वाले का भी कुछ नहीं गया तो कुछ ना कुछ नहीं बोला। पर जब एक मुजरिम निकल कर या बोले ऐसी कुछ बात निकल कर सामने आई ऐसा इंसान, तो वो अपने मन में जो दबा हुआ था उसको रखने में क्या दिक्कत है? तो तुम्हें क्यों मिर्ची लग रही है भाई? सामने जैसे जसिका है, जसिका अपने साथ जो बीती हुई बता रही है तो मैडम जी को दिक्कत हो रही है। क्यों दिक्कत हो रही है भाई? तुम अपने मन की बात सोशल मीडिया पर रख सकती हो, दूसरा बंदा नहीं रख सकता है।
क्यों नहीं रख सकता? उसको भी हक है। <clears throat> तुम्हें जिसे जैसे हक दिया है पूरा अपना पक्ष रखने का, वो भी रखेगा। तुम्हें क्यों चुल्ल मची हुई, तुम्हें क्यों मिर्ची लगी हुई है? भाई जस्सिका सही बोल रही है फिर भी तुम्हें मिर्ची लगी हुई है, ये तो बहुत गलत बात है। तुम खुद बोल सकती हो कटर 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 करके, पर सामने वाला बोलेगा तो तुमको मिर्ची लग जाती है। तुम खुद अपशब्द का ये भी यूज़ करती है, मैडम भी, मैडम भी यूज़ करती है अपशब्द का, बट अगर सामने वाले बोल दिया तो उसको उनकी औकात दिखा देती है, उनके संस्कार दिखा देती है। अब कौन है कि इनको पकड़ के रखे एक एक चीज़ें है, उसके लिए तो सुच्ची ठीक लगती है। सुच्ची जब आती है ना तो एकदम मज़ा आ जाता है, चाहे लाइव हो चाहे कुछ भी हो। तो गाइज़ आप बताइए कि यहाँ पर अब ये सारा चीज़ मैटर शांत होना चाहिए या अभी भी जो सच्चाई बची हुई है उसको सामने आना चाहिए? आप चाहते हैं कि जो बची हुई और भी सच्चाई है हमारी जगत दीदी की सामने आ जाए? अब ऐसा कौन लोग हैं, अभी भी कोई कोई पक्ष है जो अंधभक्त है ना, वो उन्हीं की तरफ है, जो हो गया सो हो गया, अब आप जाने दीजिए, छोड़ दीजिए, अब ये मैटर को ख़त्म करिए। मैटर तो ख़त्म ही हो रहा है, पर कुछ बिचमानी है, कुछ बिचौले लोगों को ख़त्म कहाँ होने दे रहे हैं, ख़त्म होने ही नहीं दे रहे हैं इस मैटर को। क्यों इस मैटर को नहीं ख़त्म हो? क्योंकि वो जानते हैं। अब यहाँ पर अगर दूसरा पक्ष देखा जाए जेसिका जी का, तो कुछ चीज़ें हैं उनकी भी मैं मानूंगी। यहाँ पर मैं वही कह रही हूँ, मैं दोनों तरफ की बोल के चलती हूँ, ठीक है। अगर आपको कुछ बात बतानी तो आप उसको एक वीडियो दो वीडियो में ख़त्म कर सकती हो, नहीं पर आप पांच वीडियो बनाएंगे या उसको धीरे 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 करके ख़त्म करेंगे। वही सारी कहानी है जिसको हम एक बोलते हैं ना शॉर्टकट, संक्षिप्त में ख़त्म कर सकते हैं, पर नहीं, यहाँ पे कोई भी चीज़ संक्षिप्त नहीं ख़त्म होती, एकदम विस्तार से खींच कर लाई जाती है, है ना। तो अब इनकी मैडम जी की बात कर लें तो भाई इनके घर में तो लक्ष्मी जी आ गई हैं, खुशी है सारी चीज़ों को। और भैया अब जगत भाई तो हैं इनके कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं है, मतलब जगत भाई को कहीं ना कहीं समझ में आ गया है, पर ये है ना कि ये ना टोंट करने से बाज नहीं आते हैं, ठीक है। इन्होंने कहा कि अब जब सारी चीज़ें निकल कर सामने आ रही है तो कुछ छोटे मोटे कीड़े हैं ना मकोड़े हमारे ऊपर चढ़ने लगे हैं, मतलब ये टोंट करा होगा उन्होंने जस्सिका जी के ऊपर कि वो हमारे ऊपर अब चढ़ने लगे, अभी तक कहाँ थे। तो भाई जब जिसकी असलियत सामने आएगी ना तो सब चिट्ठा निकल के सामने आएगा सारा का सारा। और जो तुम लोग अपनी फैमिली को दिखाते हो इतनी अच्छी है इतनी अच्छी है, कहाँ गए सारे? अब तुम्हारे कुछ खास रिश्तेदार सिर्फ बचे हैं, क्योंकि पूरी वाईटी सोशल मीडिया पर सब जान चुके हैं। अब इनकी फैमिली के साथ है कौन? सिर्फ इनकी चाचा वाली फैमिली, वो भी हो सकता हो कोई ना कोई एहसान के तले इनके साथ दबी हुई हो। हो सकता हो कि कुछ पैसे से संबंधित मामला हो, उनके घर में कोई हो नहीं कमाने वाला, यही लोग उनका खर्चा उठाते, तो बेचारों को तो भैया ज़बरदस्ती इनका साथ रहना पड़ेगा। और बात करें इन भैया इनके ससुराल पक्ष की जगत भैया की, तो वो कहाँ जाएंगे, वो भी इनका साथ देंगे। अदरवाइज मुश्किल है कोई भी इनका साथ दे, क्योंकि ये ना सारी चीज़ें अब साफ साफ एकदम पानी की तरह दिखाई देने लगी है, क्या है क्या नहीं है। सभी लोग क्रिएटर्स बता रहे ये बात थी। इन्होंने एक भाई बहन के रिश्ते को शर्मसार किया है और ये गलती नहीं है, इसको हम गलती का नाम नहीं दे सकते हैं कि ये गलती है, ये गलती नहीं है।
बहुत बड़ी गलती नहीं है, माँ महापाप है, महापाप। तुम एक भाई बहन के रिश्ते को कैसे बदनाम की? अब कौन बहन मतलब ऐसे भाई किसी को भी बोल देगी और वो बोलेगी कि तुम मेरा भाई बहन का रिश्ता है, मतलब अब तो सोचना पड़ेगा ये सारी चीज़ें। अब तो समाज में निकल कर सामने आ रही है, आजकल कोई किसी को घर नहीं बुलाएगा, नहीं आने देगा। मतलब तुम्हारे जैसे लोग हैं ना, उनकी वजह से भाई बहन के रिश्ते बदनाम होते हैं। ऐसे ही कुछ लोग होते हैं टिपिकल टाइप के, जैसे तुम हो और वो टप्पू सचिन है, लप्पू सचिन है, जो कुछ भी है। मनीषा ने अच्छा किया, स्टैंड लिया और आगे भी हिम्मत तुम ऐसे ही बनाए रखना। ये हिम्मत तुमने पहले दिखाई होती तो बहुत कुछ हो जाता, बट चलो कोई बात नहीं, तो हो गया सो हो गया। बट अब तुम्हें आगे से इस तरीके से ही अपने खिलाफ स्टैंड लेना है और कहीं पे भी डरना नहीं है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ख़ास करके थर्ड पर्सन से बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, जिसने तुम्हें अभी तक एक डेढ़ साल तक इतना डरा कर और धमका कर रखा है। मनीषा के लिए हमारी बहुत सारी विशेष हैं कि भाई तुम ऐसे ही आगे बढ़ो और अपने आप पर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस ला कर रखो, ठीक है। तो गाइस अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर करें।